Hello guys, welcome to education key86। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल education key86 में। बिहार पुलिस से निकली है एक बहुत ही बड़ी अपडेट जो कि मैं आप तक शेयर करना चाहता हूं। अभी तक का सबसे बड़ा अपडेट है ये, क्योंकि ये अपडेट है प्रमोशन को लेकर। जी हाँ दोस्तों, प्रमोशन किसका है, यहाँ पर खेल हो रहा है आरक्षण को लेकर। तो ये न्यूज़ हम आप तक पहुँचाएंगे सबसे पहले, और आपको क्या करना होगा तो चैनल को सबसे पहले जाकर सब्सक्राइब करना होगा। जी हाँ दोस्तों, सब्सक्राइब करें इस चैनल को और बेल के आइकन को दबा लें ताकि हर वीडियो का लेटेस्ट अपडेट आप तक सबसे पहले हम पहुंचा सके अपने चैनल के माध्यम से। जी हाँ दोस्तों, शुरुआत करेंगे। उससे पहले आपको बता दें कि जो भी कैंडिडेट ने बिहार पुलिस की तैयारी कर रहे हैं उन सब के लिए एक जो वीडियो बनाया है मैंने आज बिहार पुलिस के लेकर स्ट्रेटजी वीडियो, उसको जरूर देखिएगा। इस वीडियो को आप एक बार चैनल खोल के जरूर ओपन करके देखिएगा, क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। चलिए दोस्तों, तो हम लेकर चलते हैं आज के इस न्यूज़ पे, जो कि है बिहार पुलिस का सबसे बड़ा अपडेट। जी हाँ, प्रमोशन का पैमाना बदलेगा अब बिहार में। पहले क्या होता था कि जो कैंडिडेट होते थे बिहार पुलिस में कांस्टेबल बनते थे, उनका जो प्रमोशन होता था, है ना, उनका प्रमोशन जब होता था तो वो सीधे ASI बनते थे, यानी कि असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर। अब क्या होगा तो ये जानेंगे हम पूरा न्यूज़ इस वीडियो के माध्यम से। दोस्तों, हम लेकर चलते हैं आपको आज छपी 25 अक्टूबर के न्यूज़, जो कि हिंदुस्तान पेपर में आई हुई है। बहुत ही बड़ा खुलासा हुआ है इस न्यूज़पेपर के जरिए, तो आप भी उस न्यूज़ को ज़रूर एक बार देख लीजिएगा, क्योंकि हो सकता है कि कल को आपकी भी नौकरी लगेगी और आपके साथ भी ये खेल हो सकता है। तो हमारे साथ बने रहिएगा इस पूरे वीडियो में लास्ट तक। हम आपको लिए चलते हैं उस न्यूज़ पे। जी हाँ दोस्तों, हम आ गए हैं उस न्यूज़ पे जहां पर ये न्यूज़ निकली है और सिपाही अब पहले बनेंगे हवलदार, फिर बनेंगे ASI. तो जितने भी कैंडिडेट हैं अभी एग्जाम के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं, वो जान लें अपनी जॉब प्रोफाइल की क्या हो सकती है उनके साथ इन फ्यूचर। तो सिपाही बनने के बाद, यानी कि कांस्टेबल की जॉब मिलने के बाद आपको जब प्रमोशन पहला मिलेगा तो वो होगा हवलदार का। ऐसा बिहार सरकार यानी कि नीतीश कुमार की सरकार ने बोला है। तो हम जानते हैं पूरे सच को। देखिए यहाँ पर न्यूज़ है कि बिहार पुलिस में सिपाहियों को प्रोन्नति यानी कि प्रमोशन को पैमाना बदला जाएगा। सिपाही सीधे सहायक अवर निरीक्षक यानी कि असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर नहीं बनकर हवलदार बनेंगे। यहाँ पर आपका एक प्रमोशन और घटा दिया गया है, यानी कि आप जो हवलदार के लोग डायरेक्ट बनते थे, हवलदार कैसे लोग बनते थे, तो जो नॉन मैट्रिक होते थे और वो एग्ज़ाम देते थे ठीक है, हवलदार का डायरेक्ट बहाली होता था तो वो सीधे हवलदार बनते थे, ठीक है, हवलदार। पर यहाँ पर अब क्या है कि आपको जब सिपाही बन गए उसके बाद आपका पहला प्रमोशन हवलदार में होगा, फिर जाके आपका ASI बनोगे, यानी कि असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर बनोगे। ऐसा ये यहाँ पर न्यूज़ है। तो ये क्यों किया गया है इसके बारे में आगे देखते हैं। दोस्तों यहाँ पर उन्हें ASI में प्रोन्नति मिलेगी। उसके बाद सिपाहियों को हवलदार में प्रोन्नति देने को लेकर सैद्धांतिक सहमति बन गई है। यानी कि अगर बात करें हम तो जो भी चेंज हुआ है हमारे इस पूरे सिस्टम में वो सहमति बन चुकी है। यहाँ पर साफ-साफ लिखा गया है सैद्धांतिक सहमति बन गई है। अब इसका खाका तैयार भी किया जा रहा है कि जो प्रमोशन होगा ना कि ASI में होकर हवलदार में होगा, then ASI के लिए होगा। फिलहाल बिहार सरकार, बिहार पुलिस में दो तरह है ना, फिलहाल बिहार में बिहार पुलिस में दो तरह के सिपाही हैं। एक साक्षर जो कि मैट्रिक पास उत्तीर्ण करने के बाद सिपाही के पद पर बहाल हुए हैं, और दूसरे असाक्षर जो कि सिपाही हैं जिनकी बहाली नॉन मैट्रिक के आधार पर हुई है, जो कि साक्षर सिपाही हैं, उन्हें विशेष प्रशिक्षण यानी कि पीटीसी ट्रेनिंग के बाद सीधे ASI के तरक्की दी जाती है। यानी कि आपको ASI बनने के लिए पीटीसी की ट्रेनिंग लेनी होती है, ये ध्यान रखिएगा। पर उन्हें ये किसको मिलती थी, तो ये मिलती थी कि जो जिन्होंने मैट्रिक यानी कि टेंथ पास किया था, ठीक है। अब यहाँ पर सीधी, यहाँ पर साफ-साफ लिखा गया है कि पीटीसी ट्रेनिंग के बाद सीधे ASI की तरक्की दी जाती है। वहीं असाक्षर सिपाहियों को हवलदार में प्रोन्नति देने यानी कि प्रमोशन देने का नियम है, ठीक है। हवलदार में प्रोन्नति देने का नियम है, यहाँ पे साफ-साफ लिखा गया है। असाक्षर को सिपाहियों को सिपाहियों को हवलदार में प्रोन्नति यानी कि जो मैट्रिक नहीं किए हैं, है ना, जो नॉन मैट्रिक हैं वो असाक्षर में जाते हैं, और वही सिपाहियों को हवलदार में प्रोन्नति देने का नियम पहले से है। यहाँ पर नई व्यवस्था के लागू होने के बाद सभी, ध्यान दीजिएगा, सभी सिपाहियों को ASI बनने से पहले हवलदार बनना होगा। यहाँ पर साफ-साफ इस लाइन पे क्लियर कर दिया है कि आपको जब आप कांस्टेबल बनोगे तो आपका पहला प्रमोशन जो होगा वो हवलदार में होगा, उसके बाद आपका ASI का पोस्ट मिलेगा। अभी यह स्थिति, तो इस स्थिति को पढ़ लें वर्तमान में। इससे पहले यहाँ पर जो मैंने आपको एक लाइन दिया है इस पे ध्यान दीजिएगा कि बिहार पुलिस में सिपाहियों की पैमाना, जो प्रमोशन का पैमाना है वो बदल गया है। साफ साफ है, सहमति मिल चुकी है किसके द्वारा, तो सैद्धांतिक नियमों के द्वारा, ठीक है। हवलदार और ASI के वेतन का भी अंतर यहाँ पर होगा, ध्यान दीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। इन दोनों के वेतन में तो अंतर होता ही है वैसे भी, ठीक है। तो ये कोई बड़ा न्यूज़ नहीं है, पर बिहार में जो प्रमोशन का तबका था इसको चेंज करने जा रहा है बिहार पुलिस। तो जितने भी कैंडिडेट अभी एग्जाम देंगे और उनकी नौकरी लगेगी, ठीक है, तो वो उनको ये नॉलेज होना ज़रूरी होगा, ठीक है दोस्तों। अब आगे जो चर्चा है वो कहाँ है, क्यों किया गया है ऐसा, ये जानते हैं। एक्चुअली अभी यह स्थिति है कि वर्तमान में अनुसूचित जाति एवं जनजाति कोटे, अब यहाँ पर इसकी बात करने की क्या जरूरत पड़ी, यहाँ पर आ गया है आरक्षण का बात, ठीक है। तो जो भी आरक्षण वाले हैं कैंडिडेट, उनके लिए बहुत ही बुरी खबर है, क्योंकि आगे पढ़ते हैं, वर्तमान में अनुसूचित जाति एवं जनजाति के कोटे से बहाल 2003 तक के सिपाहियों की पीटीसी ट्रेनिंग हुई है। अब देखो 2003 और 2018 कितना लंबा गैप है, और इनकी जो प्रमोशन पहला होता है बहुत ही ज़्यादा गैप हो जाता है, इसलिए ये बीच में ये प्रमोशन के ड्यूरेशन को कम नहीं करके इन्होंने क्या किया है, हवलदार के पोस्ट को इनके बीच में डाल दिया है, ताकि इनको एक प्रमोशन मिल जाए और सरकार को कहने का हो जाए कि हमने इनको प्रमोशन दिया है, ठीक है। साफ साफ यही है यहाँ पर सरकार की जो मंशा है, यहीं पर साफ यही है कि प्रमोशन काउंट होता है एक्चुअली police सर्विसेज में, जो कि इनको नहीं दे पा रहे थे सरकार, तो बीच में हवलदार का पोस्ट डाल के ये पहला प्रमोशन काउंट कर लेंगे, ठीक है। तो ये बहुत ही बड़ी बुरी खबर है ये सरकार के लिए, बिहार सरकार के लिए। वहीं जो सामान्य वर्ग हैं, अन्य वर्गों से जुलाई 1999 तक के बहाली सिपाही ASI बन चुके हैं। जो सामान्य वर्ग के हैं, सोचो अब 99 के बहाल हैं, ठीक है, 1999 के बहाल हैं और अब जाके वो ASI बने हैं, यानी कि अब, अब सोचो कितना लंबा गैप है। तो इस खामी को भरने के लिए इस सरकार ने हवलदार पोस्ट को इस के बीच में रखा है। 2004 के बाद जो बहाल हुए हैं सिपाही पर, जो लागू हुए हैं नियम, उसको भी देख लेते हैं, क्योंकि 2004 में जो बहाली हुई थी बिहार पुलिस की, वहाँ उसके बाद सिपाही के पद पर असाक्षर की बहाली बंद कर दी गई थी, यानी कि हवलदार की जो बहाली होती थी 2004 के बाद टोटली बंद थी, ठीक है। और वहाँ पे एसआई का भी बहाली रोका गया था 2004 में, मुझे याद है कि एसआई का भी बहाली रोका गया है और इसका न्यूज़ बहुत ही निकल कर आया था। इन लोगों ने सरकार पे केस भी किया था, तो बीच में इनकी बहाली भी ली गई थी, उसका न्यूज़पेपर में आया था, मैंने पढ़ा था उस चीज़ को, ठीक है। पर यहाँ पर ये बोला जा रहा है कि बहाली रोक दी गई है, उस वक्त से जितनी बहाली हुई है उनकी योग्यता कम से कम मैट्रिक रही है। फिलहाल सिपाही के लिए अब इंटर पास का अनिवार्य, अब आप लोग जो भी हैं कैंडिडेट, जो भी फॉर्म भरे हैं, इंटर पास पे अब हो रहा है। तो आप लोग जब इंटर पास पे जाओगे तो दो प्रमोशन झेलने होंगे, एक तो सिपाही के बाद जो प्रमोशन होगा हवलदार बनना होगा, उसके बाद आप बनेंगे ASI. तो यहाँ पर थोड़ी सी बुरी खबर है सरकार के द्वारा, है ना, अपनी खामियों को छिपाने के लिए इन्होंने ऐसा किया है।
तो खैर कोई इशू नहीं है, आप तक ये मुझे न्यूज़ पहुंचाना था और ये अपडेट देना था आप सभी को कि ऐसा सरकार में हो रहा है। और आप सभी का एग्ज़ाम है बिहार पुलिस का 25 नवंबर का, 25 नवंबर और 2 दिसंबर को। तो आप सभी मन लगा के एग्ज़ाम की तैयारी करें बहुत ही अच्छी तरह से। हमारे चैनल पे भी आपको बिहार पुलिस के लिए अपडेट दिए जाएंगे जीके के, तो हमारे साथ बने रहिएगा पूरे सिनारियों में, हम आपके लिए आपके साथ हैं। चलिए दोस्तों, जय हिंद दोस्तों, आप सभी को तक ये न्यूज़ पहुंचाया था मैंने, उसके लिए धन्यवाद। और वीडियो अच्छा लगा हो तो शेयर कीजिएगा ताकि सभी को ये न्यूज़ मिल जाए। Bye bye, take care.